Hello guys, welcome back to Satya classes. तो आज हम करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स के टॉप थर्टी MCQ, जो कि फाइनल रिवीजन के लिए आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार इस वीडियो को कंप्लीट देख लोगे तो आपको Board Exam में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। तो हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, बस मैं यही कहूँगा कि आप सारे के सारे क्वेश्चन एक बार जरूर से जरूर सॉल्व करके जाना। तो जो हमारा पहला क्वेश्चन हमारे सामने आ रहा है कि हमारे सामने है कि ए स्फेरिकल बॉल जिसका चार्ज है माइनस टेन ई, उसे हमने प्लेस किया कर दिया centre of the hollow sphere. मान लो ये आपका माइनस टेन ई चार्ज है और ये हमने जो है इन, इन साइड है आपका, ये अंदर की तरफ माइनस टेन ई है और बाहर की तरफ आपको यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्लस टेन ई हमारा जो है सरफेस पे है। अगर यहाँ पे जो है आपका माइनस टेन ई है और यहाँ पे आपका कितना है प्लस टेन, अगर ये आपका प्लस टेन होता है ना, अगर इस सरफेस पे प्लस टेन है तो बाहर की सरफेस पर ऑटोमेटिक आपका माइनस टेन आ जाता है। तो ये पूछ रहा है कि the charge on the sphere outer surface will be, तो आउटर सरफेस पर आखिरकार आपका कितना टोटल चार्ज होने वाला है। तो अगर ये प्लस टेन इन साइड है और, और माइनस टेन आपका अंदर की तरफ है तो आपका क्या हो जाएगा, ओवरऑल जो इस पर चार्ज है वो आपका जीरो हो जाएगा। तो option number B is correct, that is zero. Next हमारे पास है जो हमारा है क्वेश्चन नंबर टू है कि the conducting plate P and Q है with large surface area A is placed as shown in the figure. एक चार्ज क्यू को हमने रख दिया पी के पास जो कि ये रहा, और फिर आपको बताना कि electric field between the plate, अब किसी भी पॉइंट पर आखिरकार इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होने वाला है। मान लो हमें यहाँ पर जो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, तो एक एक करके आपको क्या होगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने के लिए अगर आपका ये क्यू है तो हमें मान लेना पड़ेगा कि यहाँ पर जो आपका क्यू नॉट है, अगर ये क्यू नॉट होगा तो दूसरे पर क्या हो जाएगा माइनस क्यू नॉट, और इधर माइनस क्यू नॉट होगा तो इधर क्या होगा क्यू नॉट होगा। तो अब एक एक करके हम सबको कर लेंगे। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालोगे ना तो बाहर की तरफ कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा क्यू माइनस क्यू नॉट आपका होने वाला है। तो अब एक एक करके आप सभी को ऐड करोगे, that is ई जो है वो टोटल ई आपका कितना हो जाएगा। एक तो सबसे पहले हम ये लिखेंगे क्या, Q minus Q naught upon में आपका आ जाएगा टू ए एप्सिलॉन not. ऐसे हम लिखेंगे, फिर प्लस में लिखेंगे ये वाला क्यू नॉट लिखेंगे तो क्यू नॉट अपॉन में टू ए एप्सिलॉन not. ऐसे में माइनस वाले लिखेंगे तो माइनस क्यू नॉट अपॉन में टू ए एप्सिलॉन not. फिर हम प्लस वाला लिखेंगे क्यू नॉट अपॉन में टू ए एप्सिलॉन not, इससे ये कैंसिल हो जाएगा और इस Q naught A epsilon naught से ये वाला Q naught two A A epsilon naught naught जो है आपका कैंसिल हो जाएगा। आपका जो बच जाएगा ना वो बच जाएगा क्यू अपॉन में टू ए एप्सिलॉन not, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री कि आपके दो पॉइंट चार्ज है plus two microcoulomb minus four microcoulomb, जिसे हमने एक डिस्टेंस पर रख दिया एयर के अंदर। आपको रेशो बताना है magnitude of force acting on them, आखिरकार इस पर कितना मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स लगने वाला है। तो जो इलेक्ट्रिक फोर्स होता है ना वो आपका क्या होता है, एक्शन रिएक्शन पेयर होता है। अगर कोई भी अगर इलेक्ट्रिक फील्ड जो इलेक्ट्रिक जो आपका फोर्स होता है वो एक्शन रिएक्शन पेयर होता है, यानी कि कोई भी दो चार्ज जिसका इक्वल और अपोजिट फोर्स जो है वो एक दूसरे पर लगता है, इसीलिए यहाँ पर जो है वो आपका कुलम्ब का न्यूटन थर्ड लॉ लगेगा, जो कि मतलब कि हो जाएगा F one two is equal to होगा minus of F two one. मतलब ये एक दूसरे के ऊपर जो है एक तरह से सेम आपके मैग्नीट्यूड का जो है वो फोर्स लगाने वाले हैं, तो इसका रेशियो भी आपका जो है वन रेशियो वन होगा, तो option number C is correct.
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, आपको करेक्ट डायग्राम बताना है इलेक्ट्रिक लाइन के लिए force for a system of two positive charge. अगर दो पॉजिटिव चार्ज है ना तो पॉजिटिव चार्ज क्या करते हैं, एक दूसरे को रिपेल करते हैं। इसमें ऐसा नहीं शो किया गया, इसमें रिपेल शो किया गया है, इसमें तो एक, एक पॉइंट चार्ज है, इसमें दो है, इसमें भी रिपेल नहीं किसी किया गया है, तो ऑप्शन नंबर बी ऑटोमेटिक आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव की एक हेमिस्फेरिकल बॉडी है और जिसका रेडियस are है, जिसे हमने यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में हमने उसे प्लेस कर दिया। आपको फ्लक्स लिंक बताना है with the curved surface if the field is parallel to the base, उसके बेस से पैरेलल। मान लो अगर आपका इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है ना, तो आपका जो है जो जो सरफेस है हेमिस्फेयर है वो आपका कुछ इस टाइप से है, मतलब हेमिस्फेयर के अंदर आपका कोई भी चार्ज नहीं है। अगर हेमिस्फेयर के इनसाइड कोई भी चार्ज नहीं है तो आपका वहाँ पर फ्लक्स भी कुछ भी नहीं होने वाला है, तो फ्लक्स भी आपका जो है कर्व्ड सरफेस पे जो फ्लक्स है वो कितना आएगा, आपका जीरो आ जाएगा, that is option number A. Next है क्वेश्चन नंबर सिक्स की एक कैपेसिटर को हमने चार्ज कर दिया तो एनर्जी जो है वो कहाँ पर रिसाइड करती है। तो जैसे अगर आप बात करोगे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ना कहाँ पर होता है, आउटसाइड the capacitor plate, वो हमेशा क्या होता है, जीरो होता है। और जो फील्ड होता है वो कहाँ पर होता है, सिर्फ प्लेट के बीच में आपका जो है वो फील्ड देखने को मिलता है। इसीलिए एनर्जी भी आपकी कहाँ पर होती है, आपकी फील्ड के बीच में प्रेजेंट होती है। तो कहाँ पर लिखा हुआ है, the field between the plate, plate के बीच में जो फील्ड होती है वो वहाँ पर आपका एनर्जी होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन है कि पोटेंशियल डिफरेंस बताना है between a cloud and an earth कितना, टेन के पावर सेवन हुई। Calculate the amount of energy energy dissipated when the charge of hundred coulomb is transferred from cloud to the ground. मतलब हम क्लाउड से ग्राउंड पर ला रहे हैं हंड्रेड कुलम, तो आखिरकार उसमें कितना एनर्जी आपका जो है वो खर्च होने वाला है। तो अगर हम इसे करेंगे ना तो सबसे पहले हमारा यहाँ पर जो है वो क्यू ऑलरेडी गिवन है जो कि हंड्रेड कुलम है, वी दिया हुआ है जो कि टेन की पावर सेवन we है। मतलब आपको एनर्जी डिसिपेटेड निकालना है, तो एनर्जी डिसिपेटेड मतलब क्या हो जाता है आपका जो होता है W is equal to Q V. इसे आप पुट करोगे तो डब्ल्यू क्यू, क्यू जो है वो ऑलरेडी गिवन है हंड्रेड, we आपको गिवन है गिवन है टेन की पावर सेवन। जैसे दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन की पावर नाइन आ जाएगा, जो कि option number B is correct. Next है क्वेश्चन नंबर एट की कैपेसिटर की कैपेसिटी सी वन है जिसे हमने चार्ज कर दिया by connecting a battery E M F V naught से। जो बैटरी को हमने वापस रिमूव कर दिया तो और उसके बाद हमने वापस कैपेसिटर को कनेक्ट किया कैसे, parallel with the uncharged capacitor of capacity C two. आपको पोटेंशियल डिफरेंस बताना है अक्रॉस the combination की कॉम्बिनेशन के अक्रॉस आखिर कितना कितना पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है। तो अगर हम पैरेलल लगाएंगे ना तो सी नेट क्या हो जाएगा, सी नेट आपका हो जाएगा सी वन प्लस में आपका हो जाएगा सी टू। अगर आपका सी नेट जो है वो C one plus C two हो जाएगा तो वी कितना होगा, वी आपका होता है क्यू अपॉन में सी, तो क्यू क्या होगा आपका होगा C one V naught upon में आपका हो जाएगा C one plus C two. ये कहाँ पे लिखा हुआ है, that is आपका option number B is correct. Next है क्वेश्चन नंबर नाइन की which of the following is incorrect. आपको इसमें से इनकरेक्ट बताना, आपको ये चीज़ जो है अच्छे से जरूर पढ़ना होता है कि आपको करेक्ट पूछ रहा है या फिर इनकरेक्ट हमसे पूछ रहा है। तो अगर हमसे यहाँ पर इनकरेक्ट पूछ रहा है ना तो सबसे पहले हम एक एक करके पढ़ते हैं कि in a balanced Wheatstone bridge if the cell and galvanometer are exchange the null point is disturb. नहीं, ऐसा तो होता ही नहीं है। अगर हम क्या करोगे ना, अगर आप बैलेंस ब्रिज में अगर व्हीट स्टोन ब्रिज है उसमें सेल और गैल्वेनोमीटर को एक्सचेंज करने के बाद भी नल पॉइंट आपका डिस्टर्ब नहीं होता है। हमें पहला ही ऑप्शन इनकरेक्ट मिल गया तो ऑप्शन नंबर ए आपका ऑटोमेटिक ही आपका जो है करेक्ट हो गया।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन है कि आपको drift speed of electron in aluminium by D दिया हुआ है और लेंथ एल मतलब diameter D and L, length L आपको कितना दिया है वी। अगर पोटेंशियल डिफरेंस जो है हम हाफ कर देते हैं तो नया ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या होगा। तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फॉर्मूला जो होता है ना, ड्रिफ्ट वेलोसिटी का अगर हम फॉर्मूला लिखेंगे वो होता है आपका E tau V by M L. मतलब ये आपका क्या होगा, जो पोटेंशियल है ना, पोटेंशियल डिफरेंस है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो अगर आप पोटेंशियल डिफरेंस को हाफ करोगे तो उसमें क्या होगा, आपका ड्रिफ्ट वेलोसिटी भी हाफ हो जाएगा। तो option number B that is V by two आपका आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन आपको बताना है कि आपको five conductor meeting at a point X, what is the value of current in phase. मतलब इसमें आपको करंट बताना है, तो इसमें तो आपको सिंपल करना होता है, पाँच इधर से आया, चार इधर से आया, मतलब कि नौ हो गया, मतलब फाइव एंड फोर आपका नाइन हो गया, और नाइन में से आपका थ्री इधर चला गया और फाइव इधर चला गया, मतलब एट चला गया, आपका कितना बच गया वन एम्पियर। मतलब वन एम्पियर ही आपका इससे जाना, तो या तो ये करेक्ट होगा या फिर ये करेक्ट होगा। ये है टुवर्ड एक्स और ये है अवे फ्रॉम एक्स, तो ये क्या हो रहा है अवे फ्रॉम एक्स जा रहा है, मतलब एक्स से ये दूर जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की resistivity of copper conductor is this and आपको रेसिस्टिविटी दी गई है, आपका इलेक्ट्रिक फील्ड दिया गया है, तो आपको करंट डेंसिटी आखिरकार आपकी क्या होने वाली है। तो जैसे आपसे करंट डेंसिटी पूछे तो हम सबसे पहले करंट डेंसिटी का फॉर्मूला लगाएंगे। तो करंट डेंसिटी होता है सिग्मा इंटू में ई, और सिग्मा इक्वल टू होता है वन अपॉन में रेसिस्टिविटी। मतलब हम इसमें रख देंगे वन अपॉन में रेसिस्टिविटी इंटू में ई, और आपको यहाँ पर रेसिस्टिविटी की वैल्यू दी हुई है, आपको इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू दी हुई है, दोनों की वैल्यू दी है, और यहाँ से जो है आप करंट डेंसिटी की वैल्यू निकाल लोगे। करंट डेंसिटी की वैल्यू निकालने पर आपका सिक्स इंटू टेन की power nine ampere per metre square आपका आ जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बीस मिलियन मतलब twenty million electron reach from point X to point Y in two micro second. Time आपको दिया हुआ है as shown in the figure. आपको direction and magnitude of current बताना है। अगर हम सबसे पहले करंट के डायरेक्शन की बात करें तो अगर इलेक्ट्रॉन एक्स से वाई जा रहा है तो करंट कहाँ जाएगा, बाई टू एक्स। तो करंट तो आपका बाई टू एक्स है, यानी कि ये वाला करेक्ट होगा या फिर आपका ये वाला करेक्ट होने वाला है। अब हमें निकालना पड़ेगा कि आखिर इस चीज़ में कितना उसे जो है वो करंट आपका जाने वाला है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे कितना चार्ज होगा। तो क्यू इक्वल टू क्या होता है, एन ई। नंबर आपको ऑलरेडी गिवन है, कितने हैं आपके यहाँ ट्वेंटी मिलियन गिवन है। तो ट्वेंटी मिलियन का मतलब हम इसे टू इंटू टेन की पावर सेवन लिख दो, मतलब ट्वेंटी इंटू टेन की पावर सिक्स यानी टू इंटू टेन की पावर सेवन लिख दोगे, ये आपका एन हो गया। और ई की value one point six into ten की पावर कितनी होती है, माइनस नाइनटीन। इससे कैलकुलेट करने पर आपका जो है वो थ्री पॉइंट टू इंटू में टेन की पावर माइनस ट्वेल्व कुलम आपका यहाँ से आ जाएगा। ठीक है, जो माइनस ट्वेल्व कुलम यहाँ से आ गया। अब ये आपका आ गया क्यू की वैल्यू। टाइम आपको गिवन है two micro second, two micro second यानी कि टू इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स सेकेंड यहाँ से आ गया। अगर हम करंट निकालेंगे तो आपका आ जाएगा क्यू बाई टी। क्यू हमने यहाँ से निकाल लिया, टी आपका ये रहा। जैसे आप क्यू बाई टी रखोगे तो आपकी जो करेक्ट वैल्यू आएगी ना वो आपका यहाँ से जो कैलकुलेट करने पे आएगी one point six into ten की पावर माइनस सिक्स एम्पियर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में हमें गिवन है, क्योंकि ऑलरेडी हमें पता चल रहा है कि इसे कैंसिल करने पर आपका माइनस सिक्स ही आएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14 की for a velocity selector in a region of perpendicular electric and magnetic field, कौन सा स्टेटमेंट इसमें से जो है आपका करेक्ट बताया गया है। तो इसमें भी हम क्या करेंगे, अब एक एक करके पढ़ेंगे और देखेंगे कि कौन सा करेक्ट है। सबसे पहले कह रहा है कि it allow charge particle to pass straight when V equal to, ये तो बिल्कुल करेक्ट है। We equal to क्या होता है आपका, हमेशा ई बाई बी होता है और वो ऑलरेडी करेक्ट है, तो फोर्टीन का जो है ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ से करेक्ट हो गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15 की एक सोलेनॉइड है जिसका लेंथ आपको गिवन है, गिवन है, रेडियस गिवन है 5 सेंटीमीटर और एन दिया हुआ है 200 turn, it carries a current आप 5 एम्पियर, तो करंट कितना हो गया 5 एम्पियर। तो आपको बताना है magnitude of magnetic field inside the solenoid. तो आपको जो है इसका फॉर्मूला आपको इसका पता होना चाहिए कि फॉर्मूला इसका क्या होता है। ऑलरेडी हमें पता है कि बी इक्वल टू क्या होता है, म्यू नॉट एन जो कि number of turn I upon में आपका हो जाता है एल। तो हमें यहाँ से जो है वो म्यू नॉट की वैल्यू आपको पता है जो फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन, एन जो है हमें यहाँ से ऑलरेडी गिवन है टू हंड्रेड, आई आपको गिवन है फाइव एम्पियर, एल आपको ऑलरेडी गिवन है जीरो पॉइंट टू मीटर आपको गिवन है। मतलब यहाँ से अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आपकी जो वैल्यू है वो zero point two pi into ten के पावर माइनस टू टेस्ला जो है आपका यहाँ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16 की एक मूविंग चार्ज पार्टिकल एक रीजन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड में कौन सा इसमें से फॉलोइंग स्टेटमेंट आपका करेक्ट बताया गया है। तो अगर इसमें बात करूँ क्वेश्चन नंबर 16 में, तो अगर यहाँ पर V is parallel to the B और V is perpendicular to B, V as a component of B along B, ये बिल्कुल सही है कि वी जो होता है ना उसका जो कंपोनेंट अगर बी के अलोंग होता है तो उसका जो पाथ कौन सा होता है, हेलिकल बनाता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें जो है आपका करेक्ट हो गया है। फिर आपका जो है यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17 के आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है रिगार्डिंग फंक्शन ऑफ अलग अलग पार्ट के आखिर क्या क्या फंक्शन इसके होते हैं। एक एक करके अगर आप देखोगे तो मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर में ना जो सॉफ्ट आयरन कोर होता है इसका फंक्शन होता है इंक्रीज फील्ड स्ट्रेंथ, तो ये नहीं लिखा हुआ है। पोल पीस का होता है प्रोड्यूस प्रोड्यूस रेडियल फील्ड, ये करेक्ट है। स्प्रिंग का जो काम होता है तो स्प्रिंग का क्या काम होता है, वो रिस्टोरिंग टॉर्क को प्रोड्यूस करता है, तो ये भी रॉन्ग है। और कोयल का क्या काम होता है, कोयल का काम होता है डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का जो है प्रोड्यूस करना होता है, तो ये भी आपका रॉन्ग है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे करेक्ट है। तो सेवनटीन का क्या हो गया आपका बी हो गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18 कि force between magnetic pole when their pole strength is half and distance between them, मतलब हमने पोल स्ट्रेंथ को हाफ कर दिया और डिस्टेंस डबल कर दिया। तो आपको पता है कि एफ क्या होता है, एफ is equal to क्या होता है, M one M two upon में आर स्क्वायर आपका होता है। अब हम इसे हम हाफ कर देंगे, इसे हाफ कर दोगे और इसे डबल कर दोगे, फिर आप कैलकुलेट करोगे तो जो आपकी करेक्ट वैल्यू है ना वो आपकी हो जाएगी वन अपॉन में sixteen time of F one, मतलब आपको जो है सिक्सटीन टाइम जो है आपका जितना ही पहले वैल्यू था ना उतना आपको घट जाने वाला है। तो ऑप्शन डी में लिखा हुआ है decrease to sixteen time the previous value, जितना ही पहले वैल्यू था उससे आपका सिक्सटीन टाइम वैल्यू जो है आपका कम हो जाने वाला है। क्वेश्चन नंबर 19 है कि एक हॉरिजॉन्टल सर्कुलर लूप में करंट जो है that loop anti clockwise when viewed from above, it is replaced by an equivalent magnetic pole north and south, which of the following statement is correct. कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट होने वाला है? तो इसमें से अगर आप देखोगे ना तो आपका the line north and south should be along the diameter of loop, नहीं, the line north and south should be parallel to the plane of loop, ये भी नहीं है। South pole should be below the loop, बिल्कुल सही। अगर आपका साउथ पोल जो है ना लूप के नीचे होगा तभी आपका इस तरह से आपका सिस्टम बनेगा, क्योंकि अगर हम देखेंगे ना तो इसमें के अंदर क्या होता है कि जो करंट कैरिंग सर्कुलर लूप होता है ना वो कैसा बिहेव करता है मैग्नेटिक डायपोल के अंदर, जिसका मैग्नेटिक मूवमेंट डायरेक्शन क्या होता है प्लेन के परपेंडिकुलर होता है। इसीलिए जो आपका डायपोल को अगर आप रिप्लेस करोगे किसी भी इक्विवेलेंट बार मैग्नेट से तो आपका जो लाइनिंग ज्वाइन होता है ना नॉर्थ साउथ का, वो कैसा होता है आपका परपेंडिकुलर हो जाता है, और इसीलिए जो करंट होता है उसमें कैसा हो जाता है आपका एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि जो नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल जो है ना वो आपका कहाँ होगा अबव द लूप, और साउथ पोल आपका कहाँ पर आ जाएगा बिलो द लूप. तो इसमें आपका लिखा हुआ है कि साउथ पोल कहाँ होना चाहिए, बिलो द लूप आपका होना चाहिए, ना कि नॉर्थ पोल जो है वो आपका upper the loop, south pole below the loop. Next है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आपका एक semi circular shaped iron rod है डायमीटर एल, जिसका कि आपका मैग्नेटिक मोमेंट टू एम अपॉन में पाई है। अगर हम उसे अनबेंड करते हैं और उसे हम स्ट्रेट रोड बना देते हैं तो एक नया मैग्नेटिक मोमेंट आखिरकार उसमें क्या आपको मिलने वाला है। तो अगर शुरू में आपका क्या इस तरह से, बाद में हमने जो है इसे जो है स्ट्रेट कर दिया और हमने सीधा कर दिया। अब नया जो लेंथ है ना वो आपका कितना होने वाला है, वो पाई एल बाई टू यहाँ पर जो है आपका एल डैश यहाँ पर हो रहा है। तो अगर इसमें आपका नया मैग्नेटिक मोमेंट निकालोगे ना तो वो आपका कितना हो जाएगा पाई एम बाई टू, जो कि आपका है pi m by two that is twenty. तो ट्वेंटी में आपका है टू एम अपॉन में पाई और पाई एम बाई टू यहाँ पर लिखा हुआ है, एम पाई बाई टू या फिर पाई एम बाई टू यहाँ पे आपका ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है आपका कि दो आइडेंटिकल सर्कुलर लूप मेटल है जो कि हमारे कहाँ पे हैं, lying on the table without touching each other. Loop P में जो करंट है वो हम बढ़ा रहे हैं बिल्कुल लगातार टाइम के साथ, तो लूप क्यू में आखिर क्या होने वाला है। तो अगर आपको पता होगा ना, मान लो आपका ये है, ये P है और ये Q है, दोनों थोड़े से दूर में रखे हुए हैं। अगर आप P में आप लगातार करंट बढ़ा रहे हो, आपका इसमें जो करंट है वो कैसा क्लॉकवाइज है, लगातार इसके अंदर आप करंट बढ़ाते जाओगे बढ़ाते जाओगे ना तो Q में भी जो है वो करंट आपका जो है इसके अंदर आ जाएगा। और इसके अंदर जो करंट आएगा वो भी आपका सेम डायरेक्शन में आता है, क्योंकि लेंज लॉ के अकॉर्डिंग है कि जो डायरेक्शन इन करंट Q जो होगा वो इस तरह से होगा ताकि वो उसके कॉज को अपोज कर सके, तो इसमें भी क्लॉकवाइज होगा। अगर दोनों में ही क्लॉकवाइज है ना तो ये एक दूसरे को क्या कर देंगे, रिपेल करेंगे, तो एक एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, तो जिससे कि आपका ऑप्शन नंबर सी लिखा हुआ है बी रिपेल्ड बाई आपका पी, पी के द्वारा जो है वो उसे रिपेल किया जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू के एक वायर है जिसका सर्कुलर लूप को रोटेट कर दिया मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, आपको इसमें फ्रीक्वेंसी बतानी कि आखिर इसकी क्या फ्रीक्वेंसी होने वाली है। तो जब भी हम वायर लूप को किसी मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट करोगे ना तो उसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो टू टाइम पर रिवॉल्यूशन जो है आपका चेंज हो जाता है, तो ट्वाइस पर रिवॉल्यूशन आपका इसमें आ जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की what will be the RMS value of alternating current, जो कि आपका ये इक्वेशन दिया हुआ है। तो जब भी आपको ऐसा निकालना हो ना तो वी आर एम एस अगर हमें निकालना है तो वो होता है अंडर रूट आपका वी वन, वी वन यहाँ क्या है वन, ये टू है और ये थ्री है, तो आपका होगा वी वन स्क्वायर अपॉन में टू, वी टू स्क्वायर जो कि टू टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर बाई टू, प्लस में हम करेंगे थ्री का square that is nine by two. इसे कैलकुलेट करने पे आपका टू पॉइंट सिक्स फोर यूनिट आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, दैट इज का ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट जो है आपका क्वेश्चन नंबर 24 है कि एलआर सर्किट में जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है वो इक्वल होता है किसके, resistance R of the circuit. अगर एक ईएमएफ है E equal to E naught cos omega t हम उसे अप्लाई कर रहे हैं सर्किट के ऊपर, तो पावर कंज्यूम जो है वो आखिर कितना होने वाला है। तो पावर कंज्यूम की बात करोगे तो पावर कंज्यूम कितना होता है, वी आर एम एस अपॉन में जेड का होल स्क्वायर इंटू में आर जो है इतना पावर जो है उसके अंदर जो है आपका कंज्यूम किया जाता है। अगर आप इसे कैलकुलेट करोगे ना तो आपकी जो वैल्यू है वो E naught square by four R के बराबर हो जाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट लिखा हुआ है। यहाँ से आप सबसे पहले जो है वो जेड निकाल लोगे। जेड अगर हम इसमें निकालते हैं ना तो XL equal to are होता है, यहाँ से भी आप इसे जेड निकाल सकते हो, तो जेड की वैल्यू जो है वो रूट टू are आ जाएगी, तो जेड की वैल्यू पता है। वी आर एम एस जो है आपको यहाँ से पावर कंज्यूम निकालना, तो वी आर एम एस आपको जो है यहाँ से आपका ऑलरेडी निकल ही गया है, तो यहाँ से आप इसे कैलकुलेट कर सकते हो। नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 25 है कि एक ट्रांजिस्टर ऑसिलेटर को हमने यूज किया है एक रेजोनेंट सर्किट में विद एन इंडक्टर एल, जिसे हमने आपको क्या करना है, रेसिस्टेंस नेगलेक्ट करना है और कैपेसिटेंस सी को हमने सीरीज में लगाना है, जो कि एक ऑसिलेशन प्रोड्यूस कर रहा है frequency F. If L is half and C is double, तो आपको आपको बताना है कि आखिर नया फ्रीक्वेंसी क्या होने वाला है। फ्रीक्वेंसी का आपको फॉर्मूला पता है वन अपॉन में two pi under root L into C. इसमें आप, आप जो है पुट करोगे, अगर आप दोनों को पुट करोगे, दोनों की फ्रीक्वेंसी निकालोगे ना तो उसकी वैल्यू आपकी सेम आ जाने वाली है, मतलब उसका जो फॉर्मूला है वो करेक्ट जो है वो आपका क्या हो जाने वाला है, एफ ही आपका आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी है। आप इसे एक बार कैलकुलेट करोगे, मतलब इसमें क्या कह रहा है वही है, सी को एक बार डबल कर दोगे, एल को हाफ करोगे, जब इसे कैलकुलेट करोगे तो एक तरह से आपका सेम ही आ जाएगा, क्योंकि अगर हम एक को डबल कर देते हैं एक को हाफ कर देते हैं ये कैंसिल हो जाएगा और आपका वापस फ्रीक्वेंसी सेम ही बन जाता है, तो फ्रीक्वेंसी एफ हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, एक कंडेंसर है जिसकी कैपेसिटी 20 माइक्रोफेराड है, is first changed and then discharge, मतलब पहले हमने क्या किया, चार्ज किया, then discharged through a 10 micro henry inductor. Neglecting करना आपको रेसिस्टेंस ऑफ कॉइल, तो आपको फ्रीक्वेंसी बताना है कि इसका फ्रीक्वेंसी आखिर क्या होने वाला है। तो इसकी फ्रीक्वेंसी अगर आप निकालते हो ना तो इसकी भी हम वैसे निकालेंगे कि आपको यहाँ पर जो क्या हुआ सी दिया हुआ है और यहाँ पे आपको एल दिया हुआ है, तो एल जो है आप इसे हेनरी में कन्वर्ट कर लोगे तो एल कितना हो जाएगा टेन इंटू टेन के पावर माइनस थ्री, और जो सी है वो आपका कितना हो जाएगा ट्वेंटी इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स, और आपको यहाँ से निकालोगे तो यहाँ पे भी आप वही वाला फॉर्मूला रखोगे, कौन सा, F is equal to one upon में two pi under root L into C, L दिया हुआ है, सी दिया हुआ है, पाई बाई सब कुछ आपको पता ही है। कैलकुलेट करके निकालोगे तो 356 साइकिल जो है वो आपका पर सेकंड आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26 7 की कौन सा इसमें से जो है आपको इनकरेक्ट बताना है। तो एक एक करके हम पढ़ते हैं। Magnetic field possesses what is called what is what is called cylindrical symmetry, तो इसमें मैग्नेटिक फील्ड पोजेस करता है। The line of constant magnitude of magnetic field form concentric circle, तो जो लाइन है वो कंसेंट्रिक सर्कल नहीं बताता है, तो ये ऑलरेडी इनकरेक्ट हो गया, मतलब कि ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें करेक्ट है कि बी जो है वो आपका इनकरेक्ट बताया जा रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28 कि आपको दो आइडेंटिकल थिन वायर मैग्नेट जिसका लेंथ एल है, पोल स्ट्रेंथ एम है, उसे हमने राइट एंगल ट्रायंगल, मतलब एक अगर हमने ऐसे रख दिया है और दूसरा हमने मैग्नेट क्या कर दिया ऐसे रख दिया, और दोनों का ये कह रहा है कि जो साउथ पोल है वो टच कर रहा है, which north pole of one touching to south pole, मतलब एक का साउथ पोल और एक का नॉर्थ पोल टच कर रहा है तो ये आपका साउथ हो गया और एक का नॉर्थ हो गया। तो मैग्नेटिक मोमेंट बताना है। तो मान लो अगर ए, अगर इसका एक का मैग्नेटिक मोमेंट इस तरफ है, दूसरे का मैग्नेटिक मोमेंट ऐसा है, तो नेट क्या हो जाएगा आपका इधर आ जाएगा। अगर इसका एम है इसका एम है तो नेट क्या हो जाएगा, रूट टू एम हो जाएगा। तो root two M that is root two M L, option number C is correct. Next है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की आपके दो सिटी है 150 किलोमीटर दूर रखा हुआ है, इलेक्ट्रिक पावर हम सेंड करते हैं एक सिटी से दूसरे सिटी में कॉपर वायर के जरिए, जो पोटेंशियल फॉल है वो एट वी का है, रेसिस्टेंस आपका कितना है जीरो पॉइंट फाइव एम है, जीरो पॉइंट फाइव ओम आपका दिया हुआ है, तो पावर लॉस आपको बताना है। तो इसमें आपको क्या डी दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम पावर लॉस निकालते हैं पर किलोमीटर। एक किलोमीटर में अगर आप पावर लॉस निकालोगे ना वो कितना होता है V square by R. V square आपको ऑलरेडी गिवन है एट का स्क्वायर और अपॉन में आर जो है वो जीरो पॉइंट फाइव, इसे कैलकुलेट करोगे आपका वन हंड्रेड ट्वेंटी एट वाट आ जाएगा। ये आ गया एक किलोमीटर का। ऐसे अगर हम डेढ़ सौ किलोमीटर का निकालोगे ना तो आपका नाइनटीन पॉइंट टू किलो वाट आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है। लास्ट क्वेश्चन आ जाता है कि एक चौक कॉइल है जिसका कैपेसिटर को कनेक्ट कर दिया सीरीज में और current through the combination is maximum for ratio frequency N. अगर हम उसे कनेक्ट करते हैं पैरेलल में तो कौन सा frequency in the current through the combination is minimum, किसमें मिनिमम होने वाला है, तो उसमें एन का जो है वो ऑप्शन वो है ऑलरेडी आपका सेम ही रहेगा, मतलब एन को या पैरेलल में लगाओगे तो भी आपका जो है कॉम्बिनेशन जो आपका मिनिमम आ जाएगा। तो ये थे सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया है। वीडियो को लाइक कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके आने वाले दिनों के लिए भी आपका एग्जाम का पेपर बहुत ज़्यादा अच्छा जाने वाला है। तब तक के लिए आप लोग पढ़ाई करते रहिए। बाय।